वेल्कम टू पासी घार अरुनाचाल का इस सियांग डिस्टिक का सबसे पुराना सिटी है माउंटेंज, सियांग रिवर, ग्रीनरीज आपको यहाँ पे मिलेगा हलो फ्रेंज मेरा एक नाया जानी में वेल्कम आज का वीडियो चलिए शुरू करते हैं रोट ट्रिप से फ्रम डिब्रुगार तो दे ब्यूटिफुल ओल्डेस टाउन अरुनाचाल प्रोदेश पासीघाट अभी में हूँ इंडिया का लॉंगेस्ट रेल्कम रोट प्रीज भोगी ब्रीज में इप्रुगार से हम लगों को ये बोगी ब्रीज में आने के लिए आधा घंटा जासा लगा इप्रुगार से बासीघाट जाने के लिए आपको ये थू बोगी ब्रीज ही जाना पड़ेगा इस ए 4.94 किलोमेटर लॉंग रेलकम रोट प्रीज पर दिखाई दे रहा है वो है अल्माइटी बंभपुट्रा प्रुगार से बासीघाट का डिस्टेंस तो दिखा रहा है बाइकार इस फोर आवर्स तो लेट सी कितना टाइम लगता है रोट कंडिशन इस नॉट सो एसे तो यह ब्रीज से अल्माइटी बंभपुट्र का ब्यूटी बहुत ही सुन्दर है लेकिन यह ब्रीज से संसेट का एक व्यू जेस्ट मन छू जाता है कुछ इस तरह का बोगी बिल क्रॉस करते करते चलिए बात कर लेते हैं सबसे इंपोर्टन कोईस्टेन का कोई भी ट्रिप का पहला सवाल होता है तो कब जाए यार उस जगा पे तो पासी घट के लिए इसका एंसर है ऑक्टोबर से एप्रिल मे तक भी जलेगा लेकिन एवोईट कीजिए जाते जाते रास्ते में तो थोड़ा भूख लग गया तो आगे है माई हांक रेस्टोरेंट पे बोगी बिल क्रॉस करके थोड़ा दूर जाते ही मिलेगा ये माई हांक रेस्टोरेंट जहां पे आपको टेस्टी आंड ऑथेंटिक आसमिस क्वीजन मिलेगा तो इही प्लेस मैं चूज किया लांच के लिए माई हंप में लांच करके अभी निकल पड़े पासी घाट के लिए according to Google में विहासे टू आवास का जैसा जार्नी दिखा रहा है in kilometer, it's near about 100 kilometer वोगे बिल क्रॉस करने के बाद ही रास्ता दोनों साइट पे चला गया चलिए अप लोगों को लेके चलते हैं पासी घाट लेकिन जाते जाते अप लोगों को बता देती हूँ कि कैसे आ सकते हैं आप ये पासी घाट त्री आप्शन्स आपके पस है बाई ट्रेंग, बाई फ्लाइट और बाई रोड पासी घाट से सबसे पास वाला रेल्वे स्टेशन का नाम है मूरकॉंग सेलेक जो 35 किलोमीटर दूरी पे है पासी घाट से जहाँ पे जाने के लिए डिब्रुगार, ग्वाहाटी या तो फिर इटन अगर से आपको ट्रेंग मिल जाएगा मूरकॉंग सेलेक स्टेशन से आपको बस या टैकसी मिलेगा डिरेकली पासीघाट जाने के लिए सेकेंटली बाई फ्लाइट पासीघाट से सबसे पास वाला यारपोट है डिब्रुगार यारपोट नेक्स्ट है ग्वाहती एरपोर्ट जोकी वेल कनेक्टेड है विद मेजर सिटीज डिब्रुगर एंड ग्वाहती एरपोर्ट से रेल या फिर बाई रोड आप आराम से पासीगाट पहुँच सकते हैं पासीगाट में एक चोटा सा रीजियोनल एरपोर्ट भी है जो डिब्रुगर एरपोर्ट से हेलिकाप्टर सार्विस भी आपको मिलेगा वाया इटानगर किसी भी बुकिंग साइट में इसका डिटल्स अपको मिल जाएगा लास्ट ऑप्शन इस बाई रोड जो मैं अभी जा आपका आप कौन सा रास्ता चूज करेंगे पासीगाट आने के लिए फाइनली पहुंचके अरुनाचल बॉर्डर यहां पे एक बहुत इंपोर्टन्ट इंफॉर्मेशन शेयर करती हूँ अरुनाचल में इंट्री के लिए आपको इना लाइन पार्मेट चाहिए जो आप आप्लाइ कर सकते हैं जिसके लिए आपको जाहिए एक रिसेंट फोर्टो, स्केंट, पास्पोर्ट या तो फिर पैंकर्ड और वोटर आईकर्ड एक फॉर्म फिलाप करना है और अनलाइन पेमेंट है 100 रूपीज पर परसन डिटल्ट इंफोर्मेशन का लिंक आपको डिस् एंट्री लेते ही एक ओल्ड सीटी का ही भाइब साया कुछ दूर जाने के बाद ही रास्ते के दोनों साइट में मिला लोकल हाट बहुत सारा लोकल पेपल बीजी था विंटा शॉपिंग में लाइक ब्लांकेट, स्वेटर, बरतन खरितने में तो सब लोग बीजी था इसलिए सिटी के अंदर में हम लोगों को थोरा सा ट्राफि नजर जाते ही देख गया अमेजिंग माउंटेन व्यूव, पासीघाट ब्रीज और ब्यूटिफुल माइटी स्यांग रिभा ब्यूटिफुल पासीघाट ब्रीज होके मेरा रास्ता अभी जा रहा है मेरा बुक्ट प्रापर्टी के तरफ, अभी आते हैं स्टेइंग आप्शन के तरफ, लिमिटेट होटल्स और होमस्टे आप्शन अपको कोई भी बुकिंग साइट में मिल जाएगा लेकिन मुझे सिटी लाइब से थोड़ा दूर नेचार के अंदर में रहना था दो दिन इसलिए में रोट से एक तम कच्चे रास्ते में जा रही हूँ मेरा कैम्प के तरफ मेरा प्रॉपर्टी ओनर रिपीटिटली बोला था कि बिफोर सांसेट आपको पहुँच ना ही है अभी समझ में आ रहा है क्यों नेचर के अंदर में रहना है तो प्रॉपर्बबली इसी तरह का रास्ते से ही मिलेगा जन्नत तो चलिए जाते हैं मेरे प्रॉपर्टी के तरफ ऐसे ही अपबिट प्लेस मेरे साथ में घूमना है तो जल्दी से मेरा चैनल को सब्स्राइब करके रखिए और बेल बटन तो प्रेस करके ही रखिए सो दाट यू गेट माइ नोटिफिकेशन यह पाँच गए प्रॉपर्टी का फास्ट गेट में ऐसे दो किलो मेटर जैसा कच्छा रस्ते से आने के बाद यह फाइनली है मेरा प्रॉपर्टी का में एंट्रेंस अबर कांट्रे रिवार कैंप इस इस था प्रॉपर्टी विच आफ बॉक्ट पर तो नाइट्स और यह पाँच घंटे का जानी के बाद गारी से उतरते हैं यह एक फ्यूँ जस्त पूरा टायर्नेस को बाई-बाई कर दिया व्यूँ एंड प्राइस के हिसाब से बहुत सारा काटेगरी का रूम यह पे अवेलेबल है डिटिल्स पाता करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो डेफिनेटली आप लोगों को लिंक मिल जाएगा यह है हम लोगों का प्रपटी से व्यू कॉटेज। एफस रूम नमबर तो अब्स क्पीफल प्रफ देस्स कॉटेज। यह इस दा बैलकनी बैलकनी से आपको एक पूरा ओल्माइटी स्यांग रिवर का व्यू नजर आएगा यह पर बैठ के चाहिए पिने का तो एक मज़ा ही आ जाएगा तो चलिए चलते हैं रूम के अंदर में दस दो रूम कोजी एन नाइस वां यहां पर जितना भी मेट्योरी यूस किया है वो टोटली इको फरेंटली है उट स्थील या तो फिर आईरन मेट्यूरील का ही बनाया हुआ है कि इफ रिफ री फानीचर सान और यह सब ही इको फ्रेंटली ऊट से बनाया हुआ है उसता पुरा बनाया हुआ है और यहां कर जो वाटर शप्लाई है वो डिरेक्टली सियं वीभार से आता है उसका पानी ही इंच होता है चलिए दिखाते हैं ये प्रपर्टी के कुछ कमन एरिया ये है डाइनिंग हॉल नाइसली डेकॉराटेट कुछ लाइट पोर्शन और दिस इस अ कॉमन सीटिंग एरिया बॉनफायर के लिए ये जगा ही यूज होता है ये एक कॉमन लिविंग स्पेस है बहुत छारा चीयर दिया हुआ है तो जिलिए इसके अंदर नेके चाते हैं यहाँ से अपको डिरेक्स यांग रिवर का व्यू भी मिले गाई अगर आप रिवर व्यू रूम नहीं भी लेते हैं तो ये कॉमन एरिया से एक परफेक्ट स्यांग रिवर विट माउंटेन का व्यू एंजोई कर सकते हैं इस अपर सबस्क्राइब निथुम बहुत है जो मानते हैं कि घर में बहुत ही शांति लाती है दिन का व्यू तो दिखा दिया, रात में भी ये एबोर कंट्री कुछ कम खुपसूरत नहीं है तो चलिए लेके चलते हैं आप लोगों को टोटल प्रॉपर्टी एक बार दिखाने के लिए यह है मेरा रूम, कोटेज नमबर टू, और सिधा देखेंगे तो यह रास्ता पूरा जा रहा है जंगल के तरह यह है एबोर कंट्री का में बिर्लिंग, यहां पे भी बहुत सारा काटेगरी का रूम एवलेबल है लाइक डिलक्स रूम, सियांग सूद में बिर्लिंग के सामने से यह एक जास्ट राउंड व्यू और यह है डाइनिंग एरिया यह मैं अभी जा रही हूँ कमन एरिया के तरफ जो मैं सुबह में दिखाया था जहांसे एक परफेक्ट सियांग रिवर का व्यू आता है जो रात में भी बहुत ही सुन्दर लगा मुझे यह पर डाइनिंग एरिया या तो फिर एक अमन एरिया जहां पर भी देखेंगे जितना भी टेबिल्स और चेर्स है औल आर मेड़ अप ऑफ उड या तो फिर कोई भी इको फ्रेंटली मेटिरियाल से विंटर का इविनिंग बॉनफायर तो चाहिए ही अब पहले से बोलने से देविल एरेंज फॉर इट नहीं तो फिर वहाँ पे जाके भी आप बुकिंग कर सकते हैं देविल डू दा आरेंजमेंट्स सम्थिंग लैक दिस अब यसलि मेरे पिछर में तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन जो सुनने में आारा है हो है स्यांग् डिवर का सावंड इस लियलि माइंड भॉंग उपर में सितारा, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है और बैक्राउंड में आ रहा है Siang River का continuous flowing river का समग इस जस्ट माइं ब्लोई एही तक है आज का वीडियो ऐसा एक बैलकनी से Siang River का ब्यूटी छोड़ के भी नेक्स डे में हम लोग कॉंसा कॉंसा प्लेसेस एक्स्प्लोर किया उसका वीडियो लेके बहुत जल्दी में आरे हूं मेरा नेक्स ब्लोग में मिलते हैं बहुत ही जल्दी तिल देन बाई बाई जिस्ट एंजोई दे साउंड उफ माइटी Siang River